हेलो फ्रेंड्स, आपके अपने यूट्यूब चैनल PKCLASSES92 में आपका हार्दिक स्वागत है। दोस्तों, आज की जो हमारी वीडियो है वह है REASONING के टेस्ट नंबर 17 की आंसर की है। और जो भी हम टेस्ट पेपर कर रहे हैं, ये सभी टेस्ट पेपर की पीडीएफ आपको telegram channal पर मिल जाएगी, वहाँ से आप डाउनलोड कर सकते हैं। हमारे फेसबुक पर जाएंगे, वहाँ पर आपको PKCLASSES92 के नाम से ग्रुप मिलेगा, आप वहाँ पर जुड़ सकते हैं। वहाँ पर जो भी क्वेरी है, जो भी क्वेश्चन है, आप वहाँ से डाउट अपने डिस्कस कर सकते हैं, अपने कमेंट पोस्ट कर सकते हैं, अपने क्वेश्चन पोस्ट कर सकते हैं, जो भी चीज़ें हैं वहाँ पर डिस्कस करेंगे। और हमारा टोल फ्री नंबर दिया गया है, वो आप व्हाट्सएप पर भी कर सकते हैं, हम वहाँ पर भी जो भी प्रॉब्लम होगी सॉर्ट आउट करेंगे। तो आइए आज का जो सेशन हमारा है वो शुरू करते हैं। क्वेश्चन नंबर पहला हमारा आज का है। तो सबसे पहले हम एक थोड़ा सा नोटिस है आपका कि REASONING का जो टेस्ट नंबर 16 था हमारा, उसमें क्वेश्चन नंबर 16 में थोड़े से डाउट थे। उसमें क्या था कि ऑप्शन जो है बी और डी नंबर ये दोनों सेम ऑप्शन हो गए थे, तो इस वजह से हम यहाँ पर जो है हमने इसमें सुधार कर दिया है। और यहाँ पर दिया था क्वेश्चन कि निम्नलिखित उत्तर आकृति में से कौन सा घन दिए गए प्रश्न आकृति में खुले घन से बनाया नहीं जा सकता। तो यहाँ पर दिया बनाया नहीं जा सकता है, तो ये आंसर होगा दोस्तों यहाँ पर बी नंबर, क्योंकि यहाँ पर देखिए बनाया क्यों नहीं जा सकता, क्योंकि जो फाइव डॉट लगे हैं इसका अपोजिट है स्टार और हैज़ का अपोजिट है यहाँ पर आ, दिया गया, ये भी एक स्टार तर, स्टार की तरफ ही है। और यहाँ पर जो सर्कल है इनका अपोजिट होता है, ये एक दूसरे के विपरीत होते हैं और जब एक दूसरे के जो विपरीत होते हैं वो कभी भी एक दूसरे के पड़ोसी नहीं हो सकते हैं। ठीक है, तो ध्यान दीजिएगा। लेकिन हमने यहाँ पर दिया कि कौन सा बनाया नहीं जा सकता है, तो सिंपल है कि ये तीनों ही बन सकते हैं, ए भी बनेगा, सी भी बनेगा और डी भी बन सकता है, लेकिन बी नंबर नहीं बनेगा क्योंकि एक सर्कल और सर्कल दोनों सेम ही है, तो दोनों जब सेम है तो ये नहीं बनाया जा सकता, इसलिए हमारा आंसर बी नंबर हो जाएगा। ठीक है, तो यही एक डाउट था और जो हमने नई पीडीएफ अभी बनाई है तो उस पीडीएफ हमने इसको सही कर दिया है। पुराने पीडीएफ में हमने बी और डी नंबर दोनों के ऑप्शन सेम हो गए थे, तो ये गलतियाँ थी, अभी इसको सुधार लीजिएगा। तो आइए आज का जो सेशन हमारा है सेवनटीन का क्वेश्चन नंबर पहला है। गीता एक बिंदु एक्स से चलना शुरू करती है। मान लीजिए एक्स बिंदु है और यहाँ से गीता चलना शुरू करती है और पश्चिम की ओर तीन मील चलती है, वो पश्चिम दिशा में जाती है, तीन मील चलती है, फिर वह दाहिने मुड़ जाती है यानी कि राइट हैंड मुड़ती है और दो मील चलती है, फिर वहाँ से वह दाहिने मुड़ जाती है यानी कि राइट हैंड मुड़ जाती है और वह एक किलोमीटर चलती है, एक किलोमीटर चलती है यानी कि एक मील चलती है, एक किलोमीटर चलती है। अब वह किस दिशा की तरफ है, यानी कि वह किस दिशा की तरफ चल रही है, यानी कि देखिए वह पूरब दिशा की तरफ चल रही है, तो इसका आंसर हो जाएगा ईस्ट डायरेक्शन यानी कि पूरब दिशा हो जाएगा। ठीक है, क्वेश्चन नंबर हमारा सेकंड नंबर है कि वर्णमाला में A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U V W X Y Z में बाएं से सोलहवें अक्षर, तो यहाँ पे दोस्तों बायां का मतलब लेफ्ट हैंड, तो ए साइड से लेफ्ट हो जाएगा और जेड साइड से राइट हो जाएगा, यानी कि दायां हो जाएगा। तो दाहिने से छठा अक्षर और कौन सा छठा अक्षर कौन सा होगा, तो दोस्तों यहाँ पे देखिए लेफ्ट से दिया गया है बार, लेफ्ट से दिया गया है सोलह और यहाँ पे राइट से दिया गया है सिक्स, यानी कि राइट से दिया गया है सिक्स। तो दोस्तों यहाँ पे ध्यान दीजिएगा, जब हम लेफ्ट हैंड से सोलह नंबर पर आएंगे तो लेफ्ट हैंड से सोलह नंबर पर आ जाएगा जो होगा वो पी हो जाएगा, और उस पी के उस पी के हमें क्या करना है, अब यहाँ से हमें काउंटिंग करना है और पी से हमें राइट हैंड मुड़ना है और पी के हमें राइट हैंड यानी कि दाहिने मुड़ना है छठे नंबर पर। तो एक दो तीन चार पाँच छः, तो हम कौन से लेटर पर आ गए, वी। तो यहाँ पर जो आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा वी हो जाएगा, यानी कि विक्ट्री वी है ना। तो ये वी हो जाएगा यहाँ से, तो यही लेटर आएगा। तो यहाँ पर हमने काउंटिंग से कर दिया, लेकिन हम बिना काउंट के भी कर सकते थे। काउंट से कैसे करेंगे, जब हमें दो डायरेक्शन सेम होती है तो हम वहाँ पर क्या करते हैं, घटा देते हैं। जब भी हमें राइट राइट हो जाएगा तो हमें क्या करना है, घटा देते हैं, और अगर लेफ्ट राइट होगा तो हमें क्या करना, जोड़ देना होता है। लेफ्ट और राइट अगर होगा तो हम जोड़ देंगे। जब दो दिशाएं क्या होंगी, समान होती हैं तो हम घटा देते हैं, और जब दो दिशाएं अलग अलग होती हैं तो हम उसे जोड़ देते हैं। तो यहाँ पर देखिए दोनों क्या है, लेफ्ट से राइट लिखा हुआ तो जोड़ देंगे क्योंकि दोनों दिशाएं अलग अलग हैं। तो सोलह और छः जोड़ देंगे तो कितना हो जाएगा, लेफ्ट से बाईस हो जाएगा, क्योंकि जो भी पहले स्थित होती है उसी को हम ले लेते हैं, यानी कि लेफ्ट होगा तो लेफ्ट लेंगे, राइट होगा तो राइट लेंगे, जो भी पहले पोजीशन पर होगी वही हम लेते हैं। तो यहाँ पे लेफ्ट से 22 दिया है और लेफ्ट से 22 नंबर का मतलब है कि जब आप लेफ्ट से 22 नंबर पर जाएंगे तो क्या आ जाएगा, वी आ जाएगा। तो यहाँ पर हम सिंपल है, डायरेक्टली लिख सकते थे वी, हम बिना गिनती किए भी कर सकते थे। तो आइए क्वेश्चन नंबर हमारा तीसरा है, चार सम है और आठ विषम है का सत्य मान क्या होगा। तो सत्य मान यही है कि चार सम है तो आठ भी क्या है, सम है, इसलिए ये फॉल्स है, इसलिए यहाँ पर आंसर जो हो जाएगा वो हो जाएगा बी नंबर फॉलो करेगा, फॉल्स यानी कि असत्य है। क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट है, A Z C X F U श्रृंखला में अगला जोड़ा कौन सा होगा। तो यानी कि यहाँ पर देखिए ए है, जेड है, उसके बाद यहाँ पर सी एक्स लिखा है, एफ और यू है। तो ए से अगर हम सी की तरफ बढ़ते हैं तो पहले दो जोड़ दिया गया, उसके बाद तीन से फिर हम यहाँ पर तीन जोड़ें तो यहाँ पर फिर तीन जोड़ दिया गया, यानी कि पहले दो जोड़ा फिर तीन जोड़ दिया, और तीन के बाद फिर हम कितना जोड़ेंगे, चार, तो यहाँ पे छः और चार कितना हो जाएगा, दस, और दस पे क्या आ जाएगा, जे आ जाएगा। ठीक है, तो यहाँ पे जे होगा, पहला लेटर ही जे होगा, इसका मतलब ऑप्शन हमारा क्या हो जाएगा, ए नंबर ही फॉलो करेगा, हमें आगे सोचने की जरूरत ही नहीं पड़ेगी। लेकिन अगर आगे आप कंटिन्यू करते हैं तो आप देख सकते हैं जेड और एक्स में है तो माइनस आपने दो कर दिया, उसके बाद एक्स के बाद यू आया है तो आपने माइनस तीन कर दिया, और उसके बाद आप माइनस चार करेंगे तो आ जाएगा आंसर कितना आ जाएगा, क्यू आ जाएगा। तो इसलिए जे और क्यू यहाँ पर आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नेक्स्ट नंबर है, पचास छात्रों की एक कक्षा में अट्ठारह ने एक संगीत लिया, छब्बीस ने कला और दूसरे ने कला, दो ने कला और संगीत दोनों लिया है, यानी कि दो लोगों ने कला और संगीत दोनों लिया है। तो कक्षा में कितने छात्रों ने ना संगीत और ना ही कला लिया है। तो दोस्तों इसका आंसर जो हो जाएगा वो हो जाएगा एट नंबर, यानी कि बी नंबर आंसर यहाँ पर फॉलो करेगा। ठीक है, अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट हमारा कि निम्न संख्या श्रेणी को पूरा कीजिए, एक तीन ग्यारह और फोर्टी सेवन, देन आगे है वन फोर थ्री नाइन। तो यहाँ पर देखिए वन थ्री इलेवन और फोर्टी सेवन और यहाँ पर है वन फोर थ्री नाइन। तो सबसे पहले हमने क्या करना है, यहाँ पर अगर हम मल्टीप्लाई कर दें टू टू से और प्लस वन कर दें तो थ्री हो जाएगा। फिर हमें मल्टीप्लाई करना है थ्री से और प्लस टू कर देना है। फिर हमने मल्टीप्लाई करना है चार से और प्लस थ्री कर देना है, और फिर से हमें मल्टीप्लाई करना है फाइव से और प्लस फोर कर देना है। तो आंसर जो हमारा आ जाएगा वो हो जाएगा टू थ्री नाइन, यानी कि टू थ्री नाइन ये हमारा आंसर बन जाएगा। आगे मल्टीप्लाई करना है सिक्स से और प्लस हमें कितना करना है फाइव ऐड कर देंगे तो वन फोर थ्री नाइन आ जाएगा। तो आंसर हो जाएगा ए नंबर टू थ्री नाइन, ये हमारा सही आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नेक्स्ट है, श्रृंखला दिया गया है यहाँ पर, में लुप्त संख्या हमें ज्ञात करना है, यानी कि सी, फिर 81 है, उसके बाद ई है और 64 है, आगे फिर से 64 लिखा गया है। इसके बाद यहाँ पर है क्वेश्चन मार्क, देन यहाँ पर 49 है, देन आगे है आई और क्वेश्चन मार्क और आगे है के। तो सी के बाद यहाँ पर देखिए डी ई, यानी कि सी तीन और दो, यानी कि दो जोड़ दिया तो कितना आ जाएगा पाँच। पाँच के बाद हमें फिर कितना जोड़ देना है, पाँच है, और पाँच के बाद यहाँ पर कितना जोड़ेंगे, पाँच के बाद दो जोड़ देंगे तो कितना आ जाएगा, सात हो जाएगा, तो सात पे आ जाएगा जी। सात के बाद फिर हमने दो जोड़ दिया तो कितना हो जाएगा नौ, और नौ के बाद हमने फिर दो जोड़ दिया तो कितना हो जाएगा ग्यारह। ठीक है, तो यहाँ पर आ जाएगा जी, तो जी आएगा। अब आगे है, पहले है आठ का नौ का स्क्वायर, उसके बाद है आठ का स्क्वायर, उसके बाद है सात का स्क्वायर, फिर आगे हो जाएगा छः का स्क्वायर, तो यानी कि जी और थर्टी सिक्स आंसर हो जाएगा। तो आंसर हो जाएगा ए नंबर आंसर यहाँ पर हमारा फॉलो करेगा ए नंबर आंसर। ठीक है, ए नंबर आंसर हमारा यहाँ पर फॉलो करेगा जी और थर्टी सिक्स आंसर हो जाएगा हमारा। तो आइए अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं, यानी कि ऑप्शन हमारा जो फॉलो करेगा वो ए नंबर आंसर यहाँ पर फॉलो करेगा। क्वेश्चन नेक्स्ट नंबर हमारा एट नंबर कि निम्नलिखित चित्र का अध्ययन करें और नीचे दिए गए प्रश्न का उत्तर दीजिए। तो यहाँ पर दिया है शिक्षित लोग, यानी कि जो ट्रायंगल है वो शिक्षित लोगों को बताता है, एडुकेटेड पीपल, एम्प्लॉयड पीपल हैं यानी कि नियोजित लोग हैं जो सर्कल है, और यहाँ पर जो स्क्वायर बना है वो बैकवर्ड पीपल है यानी कि पिछड़े लोग हैं। तो कितने शिक्षित लोग हैं जो नियोजित हैं, तो यहाँ पर नियोजित लोग हैं तो वो है आंसर, हमारा आंसर हो जाएगा शिक्षित लोग हैं यानी कि जो ट्रायंगल में आते हों और जो सर्कल में आते हों। ठीक है, तो यहाँ पर सिक्स और सिक्स हो जाएंगे, यानी कि सिक्स प्लस सिक्स करेंगे तो कितना हो जाएगा ट्वेल्व, यानी कि बारह हो जाएगा। ए नंबर आंसर हमारा फॉलो करेगा। क्वेश्चन नेक्स्ट नेक्स्ट है C O double F double A को हम लिखते क्या है, F R double I double H लिखते हैं। तो N double O D L E S को हम क्या लिखेंगे, तो सी होता है दोस्तों तीन नंबर पर और एफ होता है छः नंबर पर, तो कितना हमने बढ़ा दिया, तीन बढ़ा दिया। इसके बाद हमारा फिर से अगले नंबर पर है ओ होता है पंद्रह नंबर पर, आर होता है अठारह नंबर पर, कितना बढ़ा दिया, तीन बढ़ा दिया। फिर एफ होता है छः नंबर पर, आई होता है नाइन नंबर पर, तीन बढ़ा दिया, यानी कि प्लस थ्री प्लस थ्री का कॉन्सेप्ट बन रहा है, तो हमें प्लस थ्री प्लस थ्री कर देना है, अगले में भी फॉलो करना है। तो यहाँ पर जो आंसर बनेगा जो हमारा वो हो जाएगा A number Q double R G O H V, ये हमारा आंसर यहाँ पर फॉलो करेगा क्योंकि प्लस थ्री प्लस थ्री हो रहे हैं लेटर की प्लेस वैल्यू में जोड़ने पर। ठीक है, क्वेश्चन नंबर अगला हो जाएगा हमारा नेक्स्ट नंबर टेन नंबर क्वेश्चन होंगे कि निम्नलिखित में से कौन सा वेन डायग्राम गाजर, भोजन, सब्जी वर्गों के सही सही संबंध को दर्शाता है। तो दोस्तों यहाँ पे आंसर जो बनेगा वो जाएगा ए नंबर। सबसे पहले क्या आ जाएगा हमारा, यहाँ पर आ जाएगा भोजन, उसके बाद आ जाएगा सब्जी, सब्जी के अंदर आ जाएगा गाजर, तो ये नंबर हमारा यहाँ पर फॉलो करेगा। क्वेश्चन नेक्स्ट है कि x ग्रेटर देन फाइव या x equal than three, यानी कि x ग्रेटर देन फाइव, यहाँ पे ये जो है x है वो बड़ा है किससे, फाइव से, और फिर x छोटा है किससे, थ्री से। तो उक्ति सही है यदि x का मान कितना हो जाएगा। तो दोस्तों x का जो मान होगा देखिए अगर x का मान हम एक रख दें तो एक बड़ा होगा नहीं, ठीक है, पाँच से तीन रखेंगे नहीं, चार रखेंगे नहीं, तो यहाँ पर आंसर जो हो जाएगा वो पाँच हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे आंसर जो बनेगा वो हमारा फाइव हो जाएगा, यही फॉलो करेगा, यानी कि सी नंबर आंसर यहाँ पर फॉलो हो जाएगा, पाँच हो जाएगा। क्वेश्चन नेक्स्ट नंबर है कि नीचे दिए गए चित्र पर विचार करें। तो यहाँ पर दिया गया है सभी सर्कल में सबको डिवाइड किया गया है। टी जो है वो परिवहन है, ई सी जो बच्चों पर शिक्षा है, एच जो है वो मकान है, सी है वो वस्त्र के लिए, एफ जो है वो भोजन के लिए, एस जो है वो बचत के लिए और ओ जो है वो अन्य के लिए, अदर्स के लिए है, ठीक है। तो यहाँ पर दिया गया है उपरोक्त दर्शाए गए चित्र से यह निष्कर्ष निकाला जा सकता है कि परिवार ने भोजन और वस्त्र पर अपनी आय का आधे से अधिक खर्च किया है, तो ये गलत है। परिवार द्वारा की गई बचत बहुत ही कम थी, तो ये भी गलत है। परिवार की कोई स्वास्थ्य समस्या नहीं है, तो यहाँ पर ऐसा स्वास्थ्य के बारे में कोई ऐसी चीज़ दी नहीं गई है, हमें सिर्फ जो डायग्राम में दिया है बस उसी के बारे में ही एनालिसिस करना है। Question number D number option है कि परिवार ने अर्जित आय से सभी आवश्यक खर्चों को पूरा करने का प्रबंध किया है। तो दोस्तों आंसर यहाँ पर डी नंबर ही फॉलो करेगा, आंसर हमारा हो जाएगा डी नंबर। क्वेश्चन अगला हो जाएगा नेक्स्ट नंबर हमारा कि निम्नलिखित चित्र को तैयार करने के लिए कितने न्यूनतम सरल रेखाओं की आवश्यकता होगी। तो दोस्तों यहाँ पे जो आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा बारह, यानी कि बारह सरल रेखाओं की जरूरतें पड़ेंगी, ठीक है। कैसे होगी, तो देखिए सबसे पहले एक, उसके बाद दो और ये तीन, बाहर के तीन हो गए, उसके बाद ये हो जाएगा चार, फिर पाँच और छः, छः के बाद फिर हम आ आते हैं सात, आठ और नौ, उसके बाद फिर से हमें काउंट करना है, नौ के बाद हो जाएगा फिर हमारा दस, उसके बाद ग्यारह और एक बारह, तो यहाँ पर बारह रेखाएं टोटल हो जाएंगी जो सरल रेखा होंगी, ठीक है। क्वेश्चन अगला हमारा नेक्स्ट नंबर, यदि ए बराबर एक और ए I D बराबर थर्टी सिक्स है तो बी ई डबल एल का क्या होगा। तो दोस्तों यहाँ पे हमने क्या किया है, हमने सबसे पहले देखिए एक एक ए की वैल्यू तो उन्होंने एक दे रखा है क्योंकि ए की लेटर प्लेस वैल्यू ए होती है। आगे है यानी पे ए I D यानी कि एक और नौ और चार, तो सबको आपस में मल्टीप्लाई कर दें, नौ एकम नौ, नौ चौक छत्तीस। तो आगे उसी तरह से करना है बी ई डबल एल, तो बी की वैल्यू दो, ई की वैल्यू हो जाएगी पाँच और यहाँ पर बारह बारह हो जाएगा। तो सबको मल्टीप्लाई जब करेंगे आपस में यानी कि दो गुणे पाँच गुणे बारह गुणे बारह, तो यहाँ पर जो आंसर बनेगा वो हो जाएगा हमारा चौदह सौ चालीस, यानी कि सी नंबर आंसर यहाँ पर फॉलो करेगा, ठीक है। क्वेश्चन नंबर अगला है नेक्स्ट नंबर, यदि किसी दूसरे ग्रह पर पृथ्वी, जल, प्रकाश, वायु और आकाश के लिए वहां के स्थानीय शब्द हैं क्रमशः आकाश, प्रकाश, वायु, जल और पृथ्वी, यदि वहां कोई प्यासा है तो क्या पिएगा, ठीक है। तो पीने के लिए जल चाहिए और जल को हमने किससे रिप्लेस किया है, यहाँ पर जल के लिए हमने रिप्लेस किया है प्रकाश से, यानी कि लाइट से। तो यहाँ पे जो आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा लाइट, यानी कि प्रकाश, यहाँ पे डी नंबर ही आंसर यहाँ पे फॉलो करेगा। क्वेश्चन नेक्स्ट नंबर है मैरी कहती है कि मैं जो संख्या सोच रही हूँ वह दो से विभाज्य है या तीन से विभाज्य है, यह उक्ति गलत है यदि वह संख्या जो मेरी सोच रही है वह है। तो दोस्तों वह संख्या जो सोच रही है वह हमारा सी नंबर आंसर हो जाएगा ग्यारह, यानी कि सी नंबर आंसर यहाँ पर फॉलो करेगा। क्वेश्चन नेक्स्ट नंबर है, S N double O K E R को हम लिखते हैं D and R O B E को लिखते हैं फाइव, तो C R I C K E T को क्या लिखेंगे? तो दोस्तों यहाँ पे टोटल लेटर काउंट कर लीजिए, एक दो तीन चार पाँच छः सात, तो जितने लेटर हैं उनमें एक बढ़ा दीजिए। यहाँ पर देखिए एक दो तीन चार है तो पाँच लिख दिया, तो यहाँ पर है तीन और तीन छः और एक सात, तो एक बढ़ा देंगे तो आंसर हो जाएगा हमारा आठ, यानी कि ए नंबर आंसर यहाँ पर भी फॉलो करेगा। क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट नंबर हमारा है, जब एक दीवार घड़ी में समय अपराह्न तीन बजकर पच्चीस मिनट दर्शाता है तो घंटे की सुई और मिनट की सुई के बीच में न्यूनतम कोण क्या होगा? तो न्यूनतम कोण का मतलब होता है जो 180 डिग्री से क्या होता है, छोटा होता है, उसी को हम न्यूनतम कोण कहते हैं। ठीक है, तो यहाँ पे हमें क्या करना है, eleven by two multiply by minute और माइनस यहाँ पर आवर्स मल्टीप्लाई बाई थर्टी, ये शुरू फॉर्मूले पे हम क्या करेंगे, पुट कर देंगे वैल्यू, हमारा आंसर हो जाएगा। ठीक है, मल्टीप्लाई पे यहाँ पर थर्टी करेंगे तो हमारा आंसर आ जाएगा। माइनस का मतलब यहाँ पे सिर्फ डिफरेंस निकालना है, आप माइनस निगेटिव वैल्यू मत लीजिएगा, ठीक है, ध्यान दीजिएगा। तो जो आंसर बनेगा वो हो जाएगा, आंसर हमारा हो जाएगा forty seven by point five, यानी कि डिग्री हो जाएगा आंसर, यानी कि forty seven point five degree answer हो जाएगा। Eleven by two multiply by minute और यहाँ पर डिफरेंस लीजिएगा, difference hours multiply by thirty करेंगे तो हमारे आंसर फॉलो कर जाएंगे। ठीक है, क्वेश्चन नेक्स्ट नेक्स्ट हमारा, यदि दिल्ली को हम सेवन थ्री फाइव फोर one लिखें और कलकत्ता को हम लिखते हैं eight two five eight nine double six two लिखा, तो C A L I C U T को हम किस प्रकार से लिख सकते हैं? तो दोस्तों यहाँ पे क्या करना है, जिस लेटर के लिए जो लेटर यहाँ नंबर यहाँ पे दिया गया कोड, जैसे थ्री के लिए, सी के लिए एट है, ए के लिए यहाँ पर टू है, एल के लिए यहाँ पर फाइव लिया गया है, तो उसी तरह से क्या करना है यहाँ पर भी करना है। तो सी ए एल के लिए यहाँ पर देखिए क्या लिखा है एट टू फाइव, तो आंसर जो हमारा हो जाएगा एट टू फाइव, यानी कि सी नंबर आंसर फॉलो करेगा कि जिस लेटर के लिए जो नंबर कोड किया गया है वही हमने सेम यहाँ पर भी वही नोट कर देना है। ठीक है, आंसर हो जाएगा हमारा सी नंबर। क्वेश्चन नेक्स्ट हमारा, अंजू प्रीति से छोटी है, मोहन और जयंत प्रीति से बड़े हैं, परंतु सुधा से छोटे हैं, जो श्रीधर के उम्र के बराबर ही है, अतः श्रीधर है। तो अतः श्रीधर जो हैं वो हो जाएंगे अंजू से बड़े, यानी कि ए नंबर आंसर यहाँ पर भी हमारा फॉलो करेगा, A number answer. Question next number है कि निम्नलिखित में कौन सा एक अक्षर जब नीचे के शब्दों के पहले लगाया जाएगा तो नए शब्दों को बनाया जा सकता है। तो दोस्तों यहाँ पर जो बनाया जा सकता है इसमें जोड़ा जाएगा अगर, तो वो हो जाएगा आर, आर ए एस एच, एक शब्द ये बन जाएगा। फिर हम आर लगाएंगे तो आर ए टी ई ये बन जाएगा रेट, उसके बाद फिर बनेंगे आर ए पी ई ये हो जाएगा रेप, उसके बाद यहाँ पर हो जाएगा R A I D rate हो जाएगी। तो ये आर जो शब्द है इसे जोड़ा जा सकता है, इसलिए आंसर जो हो जाएगा वो हो जाएगा हमारा बी नंबर आंसर फॉलो करेगा। क्वेश्चन नेक्स्ट नंबर है, एक गोले टेब गोल जो है टेबल है उसके गिर्द नियमित रूप से रखी गई छह कुर्सियों पर ए बी सी डी ई और एफ अनिवार्यतः उसी क्रम में नहीं बैठे हैं। यह पाया जाता है कि ए बीच में है और डी और एफ जो है, डी और एफ के विपरीत, डी और एफ के विपरीत, यानी ए जो है वो बीच में है डी और एफ के, सी विपरीत है डी के, डी और ई पड़ोसी कुर्सियां नहीं हैं, तो निम्नलिखित में से कौन सा सत्य होना चाहिए। तो दोस्तों यहाँ पे जो सही होगा, पहले तो हम इसको बैठाएंगे तो हो जाएगा चार हो जाएंगे और ये हो जाएंगे दो छः, ठीक है। तो बोला गया है यहाँ पर कि ए बीच में है डी और एफ के, तो आंसर दोस्तों हो जाएगा यहाँ पर डी और यहाँ पर हो जाएगा ए और यहाँ पर आ जाएगा एफ। तो डी ए और एफ के बीच में है, चूंकि इसका दो डायग्राम बनेगा तो हम इसको दो डायग्राम बना सकते हैं इस तरह से, क्योंकि ये सर्कल जो बनेगा यहाँ पर हो जाएगा एफ और यहाँ पर हो जाएगा ए और यहाँ पर हो जाएगा डी, ठीक है। उसके बाद आगे बोला गया है कि सी विपरीत है डी के, तो जो सी विपरीत है वो डी के, तो यहाँ पर सी आ जाएगा और एक यहाँ पर सी आ जाएगा, ठीक है। आगे है डी और ई पड़ोसी कुर्सी नहीं है, डी और ई जो है वो पड़ोसी कुर्सी नहीं है, मतलब यहाँ पर ई बैठ जाएगा, डी और ई पड़ोसी नहीं है तो यहाँ पर ई हो जाएगा, तो जो बच जाएगा हमारा वो आ जाएगा यहाँ पर, यानी कि बी यहाँ पर आ जाएगा, ठीक है। तो इस तरह से हमने यहाँ पर दोनों डायग्राम सक्सेसफुल हो गए। आगे पूछा कौन सा सही है, तो ए बी के विपरीत में है, जो ए है वो बी के विपरीत में है नहीं, ये भी गलत हो जाएगा, ठीक है। अगला नंबर क्या दिया है कि डी ई के विपरीत में है, डी ई के विपरीत में ये भी गलत है। सी और बी पड़ोसी हैं तो ये भी गलत है, सी और बी पड़ोसी यानी कि बी और ई पड़ोसी हैं तो ये सही है, चूंकि यहाँ पर डी नंबर आंसर फॉलो करेगा। और दोनों में ये देखिए बी और ई पड़ोसी हैं, देखिए दोनों में ही बी और ई पड़ोसी हैं, इसलिए ये डायग्राम हमारा क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा, ये डी नंबर ऑप्शन सक्सेस हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट हमारा अगला है कि निम्न चित्र में गुप्त संख्या कौन सी है। तो यहाँ पे देखिए जो लुप्त संख्या है यानी कि जो छिपी हुई संख्या है उसे हमें फाइंड आउट करना है। तो बहुत ही सिंपल सा क्वेश्चन है। 169 जो है ये देखिए 13 का स्क्वायर है, यानी कि 13 का स्क्वायर, ये 8 का स्क्वायर है और ये 9 का स्क्वायर है। अब जब सभी को 13, 8 और 9 को जब जोड़ेंगे तो आगे बन जाएगा 30 बन जाएगा, ठीक है, यानी कि 30 बन जाएगा। फिर आगे देखिए 625 और उनचास है, फिर 50 का मैं स्क्वायर, इस 50 यहाँ पे जोड़ने पे 50 होना चाहिए, तो ये 625 दिया है, तो 625 को जब हम जोड़ेंगे किसका स्क्वायर हो जाएगा ये आ, ये हो जाएगा हमारा 25 का स्क्वायर। उसके बाद यहाँ पे 7 का स्क्वायर है और एस 25 और यहाँ पर हो जाएगा 7, तो 25 और 7 कितने हो जाएंगे 32, तो 32 उसके, इसका मतलब आगे हमें क्या करना है 324, यानी कि हमें 8 18 के स्क्वायर कर दें तो 50 जुड़ जाएगा, तो इसलिए यहाँ पर बी ए नंबर आंसर हमारा फॉलो करेगा, यानी कि 324 हो जाएगा, ठीक है। नंबरों के जो स्क्वायर हैं उन सभी नंबर को जोड़ देंगे तो आगे संख्या ये बन जा रही है 50, ठीक है, तो ए नंबर यहाँ पर आंसर फॉलो करेगा। क्वेश्चन अगला है कि चित्र में दी गई तालिका में छूटे हुए अक्षर की पूर्ति कीजिए। तो ए के बाद यहाँ पर देखिए जोड़ दिया हमने कितना, दो जोड़ा तो सी आ गया, और सी के बाद हमने फिर दो जोड़ा तो कितना आ जाएगा यहाँ पे पाँच हो जाएगा, ठीक है, यानी कि दो जोड़ दिया। फिर यहाँ पर माइनस कर रहे हैं हम कितना, तीन, फिर से हमने माइनस तीन कर दिया। फिर आगे हमें क्या करना है, प्लस चार करना है, फिर यहाँ पर प्लस चार करेंगे तो अठारह में प्लस चार करेंगे तो हो जाएगा यहाँ पर बाईस, और बाईस पर लेटर होता है वी नंबर आंसर, तो यहाँ पे सी नंबर आंसर फॉलो करेगा।
क्वेश्चन अगला है, कोडिंग डिकोडिंग है। किसी सांकेतिक भाषा में S O L I D को हम लिखते हैं यहाँ पे W P S L P I M F H A लिखा जाता है। तो सांकेतिक शब्द में A T E double X Q I B V O क्या दर्शाता है? तो दोस्तों यहाँ पे जो आंसर हो जाएगा 25 नंबर का वो हो जाएगा डी नंबर आंसर यहाँ पर फॉलो करेगा, हमारा ये आंसर सही हो जाएगा। ठीक है, तो ये हमारे पच्चीस क्वेश्चन थे रीजनिंग के टेस्ट नंबर सेवनटीन का। तो I hope आप लोगों ने टेस्ट दिया होगा और आप लोगों ने बहुत अच्छा स्कोर किया होगा। तो प्लीज़ वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें और अपने दोस्तों के साथ इसको शेयर करें। अगर आप चैनल पर नए हैं या चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ में बेल आइकन जरूर दबाइए ताकि आपको नोटिफिकेशन मिलती रहे। और किसी प्रकार की कोई क्वेरी है तो आप कमेंट करके हमसे पूछ सकते हैं। तो मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियोज़ में नए टेस्ट के साथ। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you very much.